एलो दोस्तो वेसे आपको पता होगा कि Big Boss में हर साल के अंदर कोई वीनोर बनता रहता है और हर साल के अंदर वीनोर बदलते रहते हैं लेकिन क्या कभी आपने सोचा है कि 2024 में पूरे बैंड इंडर्ष्टी की टोफ बैंड यानि आखिर वीनोर कौन बनेगा वेसे दोस्तों पूरे बैंड इंडरस्टी में हजार से कहीं सारी बैंड मौजूद है लेकिन क्या गभी आपने सोचाएं कि इन हजारों बैंड में से आखिन इन सभी बैंड की बाप कौन होगी क्या रोकिष्टार होगी क्या कोहनूर होगी या फिर बजरंग बैंड वेसे दोस्तों इन तीनों बैंड की बात तो छोड़ो है पूरे बैंड इंडरस्टी में इतनी जादा खतरनाक और धासु बैंड आ चुकी है किन तीनों बैंड वो भी टकर मार सकती है लेकिन इन सभी बैंड में से आखिर वीन और कौन बनेगी लोगों को नहीं पता लोग आज भी कन्प्यूस है लेकिन दोस्तों आज किस वीडियो में हम जानेंगे कि आखिर 2024 में वीन और कौन सी बैंड बन सकती है क्या रोकी होगी या कहनूर या फिर बतरंग या फिर कोई अधर बैंड तो दोस्तों टेंसन मतलो आज से करेब 5 साल पीछे जाते हैं वेसे दोस्तों पीछे जाने के बाद यानि 2018 में वेसे दोस्तों आपको पता होगा कि 2018 के वाक तक कोई भी ऐसी competition नहीं होती थी कि जहाँ पर लोग यानि बैंड वाले आगे बनने की स्थीती में हो वहाँ पर दोस्तों वेसे भैंड की टकर तक तो होती थी लेकिन दोस्तों इसा competition नहीं होता था जैसार तो competition हमें आज देखने के लिए मिल रहा है वेसे दोस्तों आज से 5 साल पहले यानि 2018 में बैंड की धासु टकर होती थी लेकिन 2018 के वक्त बैंड की धासू competition नहीं होती थी जैसे competition आज हमें देखने के लिए मिल रही है वेसे दोस्तों competition की मात्रा आज के date में इतनी ज्यादा बढ़ चुकी है कि सभी लोग हो या फिर सभी band वाले आज के date में बस life में successful होना चाते है फिर वो band की बात हो या फिर लोगों की बात हो सभी लोग आज की date में life में बस successful होना चाते है वेसे दोस्तों अगर band की बात करें तो band industry में आज इतनी ज़्यादा band आ जुगी है कि सभी band हमें popular देखने के लिए मिलती है वेसे दोस्तों अगर band की system की बात करें तो band के अंदर हमें heavy system देखने के लिए मिलती है जैसे system हमें आज से 5 साल पहले के band में नहीं देखने के लिए मिलती थी वेसे दोस्तों आज से 5 साल पहले के band industry में जो band top band रहती थी उसके अंदर जो हमें सिस्टम देखने के लिए मिलती थी वो सिस्टम आज की बैंड इंडरस्टी में नॉर्मल बैंड के अंदर भी हमें मिल जाती है यानि दोस्तों 5 साल के अंदर सब कुछ बतल चुका है जहाँ पर कॉंपिटिशन की मात्रा नहीं होती थी वहाँ पर 5 साल के बाद कॉंपिटिशन की मात्रा बहुती ज्यादा बढ़ जुकी है लेकिन लोग सिर्फ कंप्यूज है कि आखिर 2024 में विनार कन बनेगा क्या रोकी स्टार होगी क्या कहिनूर होगी क्या जै बदरंग होगी एमजे स्टार होगी सुपर जंकार होगी रोकिंग स्पाइडर होगी या फिर सुपराज बैंड आखिर कौन सी बैंड होगी क्योंकि इन बैंड इंडरस्टी में हाचारों बैंड है आखि इन हाचारों मेंसर टोप पंड कैसी होगी व्यसे दोस्तों आपको क्या लेखता है। इन सभी पैने की बाब कौन हो सकती है। कॉमेंट बोक्स में लिख दीजे। क्योंकि दोस्तों इंसाप करने वाले और कोई नहीं बलगी आप ही वो वेसे दोस्तों आज की डेट में वो बैंड वीनर बनती है जो टक्कर में जितती है और वेसे दोस्तों जिस बैंड का साउंड धांसु होता है वो ही बैंड वीनर बनती है लेकिन वेसे आप लोग यह यह साउंड के बाद किसी बीन्द इंडेन इसी बमी रहना जरूरी professor और सब्सक्राइब पूरे बैंड इंडरस्टी में भल ही टक्र की मात्रा कम वो जाए लेकिन गी की कमडिशन की मात्रा बिल्कुल भी कम नहीं होगी क्योंकि सब्यद्र को आगे बढ़ना है इसलिए कंपेशन के मात्रा तो बढ़ती ही जाएगा और वेसे दोस्तों हमें 2021 में ही पता चलेगा कि आखिरी Dobre Bhand बंने के लिए आया कौन सी Bhand है तो दोस्तों साथ में आप comment भी लिए आया ताकि दोस्तों मुझे भी पता चल सघी कि किस Bhand की da wallet सबसे ज्यादा है तो दोस्तो जिस band के उपर जादा comment होगे तो मेरे हिसाब से वो ही band topper भी बन सकते हैं तो दोस्तो जो भी band के चाहने वाले हैं क्या केते हो जल्दी से जल्दी comment ही लिख दीजे और अपने band को बना एक topper band साथी वीनर बनने के लिए आप उसे रोखेगा मत बलकि साथ दीजे तो क्या कहते हो और क्या सोचते हो कमेंट लिख दीजे मेरे दोस्त